देखिए Successive differentiation में हमने कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट बताए, ठीक है। हमने कहा भाई अगर आपको nth derivative निकालना है <clears throat> sine A x plus B का तो क्या होगा, क्या बताया गया, A to power n sine A x plus B plus n pi by two, याद है ना। कॉस ए एक्स प्लस बी का होगा तो a to power n cos A x plus B. भाई देखो एक बार डिफ्रेंशिएट करोगे इसको तो ए बाहर आ जाएगा, तो आएगा a cos A x plus B. तो हमने कहा उसको फिर साइन में कन्वर्ट करो तो पाई बाई टू प्लस कर दीजिएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये दोनों मान लीजिए मल्टीप्लाई में आ गए, मान लिया आप आ गया आपका, अगर आपको D N of sine two x करना है तो क्या हो जाएगा, टू की power n sine two x plus n pi by two हो जाएगा, ये होगा ना। लेकिन अगर आपको nth derivative निकालना है और इसमें आ गया sine two x into cos three x, तब नहीं कर सकते ना हम। प्रोडक्ट रूल हमारे पास अवेलेबल है, लेकिन वो क-, लगेगा नहीं लगेगा, कैसे लगेगा वो बाद में बताया जाएगा, अभी तो अवेलेबल नहीं है। तो अब क्या करें भाई, ये अलग-अलग होता तो काम चल जाता, तो इसको अलग-अलग हम करना सीखेंगे। तो आपने कुछ ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज़ पढ़ी हैं, ठीक है, हम वहाँ से प्रूफ बता रहे हैं आपको कि फॉर्मूला कहाँ से आया, वैसे तो याद करना पड़ेगा आपको। तो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि साइन ए प्लस बी क्या होता है formula, sine A into cos B plus cos A into sine B, यही है ना। और साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या पढ़ा है, sine A into cos B minus cos A into sine B. अगर हम एक बार दोनों को ऐड कर दें तो ऐड करने से ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको करेंगे बस, अगर इसको ऐड कर दें तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये टू टाइम्स आ जाएगा two sine A cos B. तो इधर आ गया two sine A cos B, two sine A cos B, इधर क्या आएगा sine A plus B plus sine A minus B. तो एक फार्मूला आ गया हमारे पास कि two sine A cos B की वैल्यू क्या आएगी, sine A plus B plus sine A minus B. ये याद, याद भी करिएगा और प्रोसीजर भी याद रहे तो अच्छी बात है। अगर आप दोनों को एक बार सब्ट्रैक्ट कर दें तो सब्ट्रैक्ट में साइन चेंज हो जाते हैं ना, ये चीज़ कैंसिल हो जाएगी। ये क्या आएगा, two cos A sine B, तो ये माइनस कर दिया तो ये क्या आ जाएगा, sine A plus B minus sine A minus B. तो एक तो ये फार्मूला नोट करिए, मतलब वैसे तो ये याद करना है आपको, वैसे तो मान लेते हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ा है आपने, पढ़ा आपको याद होगा, लेकिन फिर भी नोट करिए। इसी प्रकार से एक और फार्मूला होता है कि cos A plus B, cos A plus B का फार्मूला क्या होता है, cos A cos B minus होता है इसमें साइन ए साइन बी, और जब हम करेंगे कॉज ए माइनस बी तो आएगा कॉज ए कॉज बी। तो राइटिंग बड़ी गंदी हमारी है, कोशिश करते हैं लिखने की, साइन बी। अच्छा एक बार दोनों को ऐड कर दो, ऐड करोगे तो sine A sine B cancel हो जाएगा, ये टू टाइम्स आ जाएगा, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, two cos A cos B is equal to cos A plus B plus cos A minus B. और एक बार सब्ट्रैक्ट कर दो, अब सब्ट्रैक्ट में लफड़ा है, ये हमने सब्ट्रैक्ट किया, अब प्रॉब्लम ये दोनों नेगेटिव आ गए, तो माइनस टू टाइम्स आएगा ना, minus two sine A into sine B is equal to cos A plus B minus cos A minus B. अब देखो इस माइनस को हटाने का तरीका क्या है, दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, तो दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये साइन चेंज हो जाएंगे ना, तो ये बन जाएगा cos A minus B minus cos A plus B, और इधर आएगा two sine A sine B, ठीक है। तो ये फार्मूले चार आपके हैं, two sine A cos B, two cos A sine B, two sine A sine B, two cos A cos B, ठीक है। तो उससे फायदा होगा ना कि जो मल्टीपल ऑफ ये हैं वो अलग-अलग हो जाएंगे और अलग-अलग nth derivative निकालना आपको आता है, ठीक है। नोट करें, देखिए अब आपसे कहा भाई cos x, cos two x, cos three x into में है, इसका nth derivative निकालिए। अब पहली बात तो प्रोडक्ट रूल भी नहीं लग पाएगा, ठीक है, क्यों प्रोडक्ट रूल अब क्यों नहीं लगेगा बाद में बात करेंगे। इसको अलग-अलग करना चाहते हैं हम, तो हम two cos A cos B का फॉर्मूला जानते हैं, तो वही अप्लाई करें। तो देखिए पहले तो इसको हम फिलहाल ये मान लेते हैं, ये क्या लिखा है, ये लिखा है y, मान लेते हैं। तो y बराबर क्या लिखा हुआ है, cos x into cos two x into cos three x. अब देखो इनमें किसी दो को एक ग्रुप में बना दो, तो हमने क्या किया, इन दो को एक साथ लिख दिया। अब टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू से बाहर डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो y बराबर one by two, two cos A cos B, क्या बताया गया, cos A plus B plus cos A minus B, cos A plus B plus cos A minus B, और ये कॉस थ्री एक्स साहब बाहर लिखे हुए हैं, तो आएगा वन बाई टू, ये आएगा कॉस थ्री एक्स। अब देखो ये कॉस माइनस एक्स आएगा ना, क्योंकि cos minus theta plus cos theta होता है, तो ये प्लस ही रहेगा, प्लस कॉस एक्स और इंटू कॉस थ्री एक्स। इसको अंदर ले जाओ तो वन बाई टू, तो ये आएगा cos three x into cos three x plus cos x into cos three x. अब देखो इसको ब्रेक करने के दो तरीके, ये कॉस स्क्वायर थ्री एक्स आएगा ना, तो कॉस स्क्वायर एक्स को मल्टीपल ऑफ एंगल में बदलने का फॉर्मूला हमें बताया गया था कॉस टू एक्स का, और चाहो तो टू से मल्टीप्लाई करके कर लो, क्या चाहते हो, दोनों तरीके आपके पास हैं। तो इसमें वो तरीका लगा दे रहे हैं, इसमें वो तरीका लगा दे रहे हैं, जिससे कंफ्यूजन ना हो, दोनों तरीके आपको आते हैं। यानी अगले स्टेप में ये क्या बन जाएगा, कॉस स्क्वायर थ्री एक्स, ये स्टेप हट गया ना, और हमने टू से क्या कर दिया मल्टीप्लाई, और टू से क्या कर दिया हमने डिवाइड, तो बाहर वन बाई फोर हो गया। अब ज़रा यहाँ देखो, हमने इंटीग्रल वगैरह में हमको पढ़ाया गया है इंटर में कि जैसे कहीं पर कॉस स्क्वायर या कॉस साइन स्क्वायर एक्स हो, कॉस टू एक्स का एक फॉर्मूला होता है two cos square x minus one, पढ़ा है आपने, ये कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है, है ना। एक होता है one minus two sine square x. क्या देखा आपने, जो एंगल यहाँ पर है उसका हाफ एंगल हो गया। हमको एंगल स्क्वायर में क्या चाहिए, थ्री एक्स। अगर स्क्वायर में थ्री एक्स एंगल चाहिए तो यहाँ एंगल क्या होना चाहिए, सिक्स एक्स। जो एंगल होगा वही तो आधा होगा ना। तो यहाँ से अगर हम two cos square three x की वैल्यू निकालें तो वन को इधर ले आओ, one plus cos six x हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो इसको क्या ले सकते हैं, one plus cos six x, one plus cos six x. और अगर आप, अब आप कहेंगे हम अगर टू कॉस ए कॉस भी लगा देते तब भी आ जाता भाई, कॉस सी प्लस डी यानी cos three x plus three x cos six x और plus cos C minus D, तो cos three x minus three x cos zero, cos zero one होता है, तब भी आ जाता। प्लस यहाँ पर टू कॉस ए कॉस बी करो तो क्या आएगा, cos x plus two x plus cos x minus two x, तो आ गया वन बाई फोर। अभी हम इसको अमेंड कर रहे हैं केवल one plus cos six x, ये कॉस थ्री एक्स आएगा प्लस कॉस थ्री एक्स और प्लस कॉस एक्स आएगा। तो समझ में आ गया। पहले यहाँ अभी अब इसको हम चेंज करके लाए, अलग अलग हो गया ना। अब अब इसका nth derivative निकालेंगे, पहुंचिए यहाँ तक। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये थ्री एक्स है भाई, तो ध्यान रखा करिए, ये थ्री एक्स है ना, ये थ्री एक्स है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा फोर एक्स और यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स, ध्यान रखिएगा <clears throat> ठीक है। <clears throat> तो ये तो आपने चेंज किया इसको अलग अलग। अब इसका nth derivative, इसको वाई एन लिख सकते हैं ना, तो one by four cos six x का क्या होगा nth, इसमें नोट करिए d n of cos six x चाहिए plus d n of cos four x चाहिए plus d n of cos two x चाहिए plus d n of one चाहिए, ठीक है। अब बताएं फार्मूला क्या होता है, cos a x plus b का nth derivative क्या होता है, ये नोट कर लिया ना, क्या बताया गया था, cos a x plus b, a to power n cos a x plus b plus n pi by two, ये था ना। तो ये आपका क्या आएगा, <clears throat> सिक्स की power n cos six x plus n pi by two plus ये क्या आएगा, फोर की power n cos four x plus n pi by two plus ये क्या आएगा, टू की power n cos two x plus n pi by two, one का जीरो हो जाएगा, वन तो मरगिल्ला है, पहली बार ही ढेर हो जाएगा, एक बार करोगे तो जीरो आ जाएगा, ठीक। तो ये आपका nth derivative है। इस प्रकार से ट्रिग्नोमेट्री का यूज़ करके हम इसको अलग-अलग डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई रूल यहाँ अप्लाई नहीं हो पाएगा। तो ये तो आपने अलग-अलग अप्लाई करके फॉर्मूला अलग-अलग कर दिया। अब मान लिया हमने आपसे कहा कि nth derivative निकालिए और क्वेश्चन दिया हमने sine power five x into cos power three x, sine power five x into cos power three x. अब हालत खराब, इतनी भयंकर पावर इसमें लिखी हुई है, ठीक है। तो अब इसको कैसे सॉल्व करें, क्योंकि हमको डिफ्रेंसिएशन <clears throat> जो करना है उसमें एंगल कहाँ होना चाहिए, मल्टीपल में होना चाहिए एंगल उसका, मल्टी पावर में हम nth derivative नहीं कर सकते। क्या करें इसको, तो हम चलते हैं डिमार्स थ्योरम में। हमने डिमार में इसका इस्तेमाल किया है। देखिए हमने इसके पहले बताया था कि मान लिया आपने एक जेड मान लिया कॉस थीटा प्लस एक्स मान लो, cos x plus i sine x, ठीक है। तो जेड इनवर्स क्या हो जाएगा, अपान में लिखोगे ना, या पावर में माइनस वन करोगे और अप्लाई करोगे यहाँ पर डिमार्स थ्योरम, तो cos x minus i sine x, ये बताया था ना। और अगर दोनों को प्लस कर दीजिए जेड प्लस जेड इनवर्स, तो ये कट जाएगा, तो आ जाएगा कॉस टू कॉस एक्स। दोनों को माइनस कर दीजिए तो जेड माइनस जेड इनवर्स, तो आ जाएगा टू आई साइन एक्स, ठीक है। हमने ये भी बताया था कि अगर जेड की पावर एन करोगे तो आएगा cos n x plus i sine n x, याद है ना।
Z power minus n करोगे तो आएगा cos n x minus i sine. अगर आपने दोनों को प्लस किया तो z की पावर n plus z की पावर माइनस एन <clears throat> आएगा टू कॉस एन एक्स, और दोनों को माइनस करोगे तो आएगा two i sine n x. ये हम पढ़ चुके हैं। तो अब देखिए कहाँ से काम स्टार्ट करें हम। हम ये एज्यूम करेंगे और हम कहेंगे भाई देखिए कि भाई हमने let z is equal to क्या मान लिया, cos x plus i sine x, और z inverse क्या हो जाएगा, cos x minus i sine x. दोनों को ऐड किया, सब्ट्रैक्ट किया। अब सिंपल सी बात है, हमको साइन पावर फाइव एक्स चाहिए तो इसकी पावर फाइव कर दें, और कॉस पावर थ्री एक्स चाहिए इसकी पावर थ्री एक्स कर दें, और दोनों को मल्टीप्लाई कर दें, ये तो करना पड़ेगा। यानी कि हम क्या करेंगे, टू भाई देखिए ये समझ में आ गया स्टेप। अब आपको कॉस की पावर से क्या चाहिए, थ्री, तो क्यूबिंग करना पड़ेगा ना दोनों तरफ, और साइन पावर क्या चाहिए, फाइव, तो दोनों तरफ फाइव पावर चढ़ानी पड़ेगी, और बाद में दोनों क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, आपको चाहिए टू कॉस एक्स की पावर कितनी चाहिए, three into two i sine x power कितनी चाहिए, फाइव। तो यहाँ क्या हो जाएगा, z plus ये वन अपान जेड लिखे दे रहे हैं कि power three into z minus one upon z की पावर, ये तो आएगा ना फाइव। अब जहाँ ये कंसेप्ट आएगा z की power n plus one upon z की पावर एन, तो टू कॉस एन एक्स लिखेंगे, और ये आएगा तो ये लिखेंगे हम। अब इसको ओपन करना है आपको। अब पावर आपको देख करके मालूम ही होगा कि कितनी भयंकर पावर है, तो इसको थोड़ा सा हम इजी करेंगे। अभी पावर बहुत भयंकर है ना, मतलब इजी तो उतना नहीं होगा, एक्सपेंशन तो पूरा होना ही होना है, मतलब आठ पावर खुलनी खुलनी है। देखो इसको हम अगर करें z plus one upon z की पावर थ्री और z minus one upon z की पावर थ्री, कोई दिक्कत, और दो पावर इसकी अलग कर दें, z minus one upon z की पावर टू अलग कर दें, होगा ना। अब देखो इसकी पावर भी थ्री है, और तो यहाँ लगा दें a plus b into a minus b whole cube, तो इसको हम चाहें तो z square minus one upon z square की पावर थ्री और इंटू में z minus one upon z की पावर टू लिख सकते हैं ना। नोट करिए यहाँ तक। अब देखिए ये साइड ही चल रहा है, इस साइड की हम बात कर रहे हैं, तो साफ साफ दिखेगा हम a minus b whole cube खोलेंगे तो a minus b whole cube क्या होगा, ए क्यूब बोले तो z की power six minus b cube one upon z की पावर सिक्स, याद है ना, a cube a minus b whole cube, a cube minus b cube minus three a square, a square into b mine plus three a into b square.
पावर फोर हो जाएगा। अब हम A cube minus B cube minus three A B in bracket A minus B नहीं याद करेंगे, हम बड़े हो गए हैं। तो A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. देखिए इस माइनस प्लस में अगर कंफ्यूजन हो तो चूंकि ये टर्म निगेटिव है तो जहां इसकी पावर ऑड होगी वो टर्म निगेटिव आएगा। जैसे आप लिखा ए क्यूब, अब बी क्यूब कर रहे हैं ना, यानी इसकी पावर कितनी लगा रहे हैं, थ्री, और ये टर्म कैसा है, निगेटिव, तो माइनस लगेगा। Plus three A square B, अब ए स्क्वायर ये हो गया और बी अब चूंकि पावर वन है इसलिए निगेटिव आ गया। तो वैसे भी याद रखिएगा। और दूसरे ब्रैकेट में क्या है, इसको खोल दीजिएगा तो A square plus B square minus two A B, यानी Z square plus one upon Z square minus का टू। जब ए बी करोगे ना तो z into one upon z जो है कट जाएगा ना, तो ये टू ही बचेगा। अब देखो थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं, z की power six minus one upon z की power six minus Z square cut जाएगा ना, तो आएगा three Z square plus three upon Z square. दूसरे ब्रैकेट में क्या है, Z square plus one upon Z square minus two. बस आपको ब्रैकेट खोल देना है और अपने आप रिजल्ट वो आ जाएगा। ये ध्यान रखिएगा लिखा हुआ है, ये इसको लिख ले ना, भूल जाएंगे। क्या लिख, इधर क्या लिखा है, टू कॉज एक्स की power three into two i sine x की पावर फाइव। मतलब अभी डिफरेंशिएबल हो जाए इसके लिए ये सब जद्दोजहद है, डिफरेंशिएशन नहीं हो रहा है, अभी ट्रिग्नोमेट्री लग रही है इसको अलग अलग करने के लिए। अब देखो हम पहले जेड स्क्वायर को अंदर ला रहे हैं, जब जेड स्क्वायर अंदर जाएगा तो इससे मल्टीप्लाई होगा, क्या होगा, जेड की पावर एट, इससे हो जाएगा भाई ये पावर ऊपर है ना, तो वन अपान जेड की पावर फोर बचेगा, इससे होगा कि माइनस थ्री जेड की पावर फोर हो जाएगा, इससे करोगे तो प्लस का थ्री आ जाएगा, ये कट जाएगा ना, ये अंदर लेके आओ, इससे आएगा तो प्लस का जेड की power four minus one upon Z की पावर एट, इससे मल्टीप्लाई करो कट जाएगा, माइनस का three plus three upon Z की पावर टू, अब माइनस टू से मल्टीप्लाई करो तो माइनस टू जेड की पावर सिक्स, ये प्लस टू अपान जेड की power six minus minus plus six Z square minus six upon Z square. समझ में बात नहीं आई। अब इनको एक साथ करिए, कौन कौन से एक साथ करने हैं, अभी हमने कहा z की power n plus one upon z की पावर n को क्या ले सकते हैं, टू कॉज एन एक्स, ये बताया ना हमने, और z की power n minus one upon z की पावर n को क्या ले सकते हैं, two i sine n x, यही बताया ना। तो इस प्रकार की पावर्स को एक साथ करने की कोशिश करिए। तो जैसे आपने z की पावर एट लिखा लिखा तो वन अपान z की पावर एट यहाँ लिखा है ना, तो माइनस वन अपान z की पावर एट अलग कर दिया, ठीक। अब इससे कम पावर कौन सी है, फोर, सिक्स, सिक्स है ना, तो देखिए सिक्स कहाँ कहाँ पावर है, आ गया, माइनस टू जेड पावर सिक्स है और plus two Z power six है, तो माइनस टू कॉमन ले ले तो आएगा जेड की power six minus one upon Z की पावर सिक्स, और कहीं है, ठीक है। अब कौन सी पावर है, फोर वाली है। देखो जेड की पावर फोर वाली पावर कौन सी है, एक तो जेड की पावर फोर, देखिए एक तो ये आपका माइनस थ्री जेड की पावर फोर है और प्लस जेड की पावर फोर है, ठीक है, तो ये हो जाएगा माइनस का टू जेड की पावर फोर, ठीक है, और वन अपान जेड की पावर फोर में माइनस का वन अपान जेड की पावर फोर है, और कहीं नहीं है, नहीं होगा तो वही कहीं, ये मल्टीप्लाई जो हुआ होगा, लिखा नहीं क्या हमने, गड़बड़ हो गया क्या
थ्री के बाद जेड की थ्री अपॉन जेड की पावर टू।
ये आपने देख भी लिया, ध्यान से देखिए गड़बड़ हो जाता है ना। तो माइनस वन अपान जेड की पावर फोर और प्लस थ्री अपान जेड की पावर फोर, तो कितना हो जाएगा प्लस टू अपान जेड की पावर फोर, ठीक है। और जेड स्क्वायर देखिए, जेड स्क्वायर ये है ना, तो plus six Z square minus six upon Z square. Constant कौन कौन से हैं, थ्री और माइनस थ्री कट जाएगा, और कुछ बचा, सब कुछ ठीक है ना। अब देखिए कहीं पावर का गड़बड़ हो तो देख लीजिएगा, मतलब मल्टीप्लाई में तरीका यही है आपका। नोट, ये नोट कर लिया है, करिए। अब देखो इसको अरेंज करिए, तो ये क्या है, z की power eight minus one upon z की पावर एट, एक ब्रैकेट में हो गया, माइनस टू जेड की power six minus one upon z की पावर सिक्स, एक ब्रैकेट में हो गया, माइनस टू जेड की power four minus one upon z की पावर फोर, एक ब्रैकेट में हो गया, प्लस सिक्स जेड की power two minus one upon z की पावर टू, एक ब्रैकेट में हो गया। जरा समझिएगा, अभी हमने कहा कि z, z की power n minus one upon z की पावर एन क्या है, two i sine n x, तो यहाँ एन क्या है, एट है ना, तो ये क्या हो जाएगा, two i sine eight x minus two into two i sine six x minus two into two i sine four x plus six two i sine two x, यही तो आएगा आपका। हम्म, अब देखिए एल एच एस के बारे में बात कर लेते हैं। एल एच एस में एक्चुअली क्या लिखा है, इधर देखिए दो की पावर तीन और दो की पावर पाँच, दो की पावर आठ हो गया, और आई की पावर फाइव है, तो आई पावर फाइव को आई लिख सकते हैं, आई पावर फोर इंटू आई, तो आई बाहर कर दिया, और ये हो गया कॉस की power three x into sine की पावर फाइव एक्स। अच्छा सुनिए ध्यान से, डायरेक्ट कर रहा हूँ मैं। यहाँ से कॉमन क्या दिख रहा है आपको, टू कॉमन दिख रहा है और आई कॉमन दिख रहा है, है ना। यहाँ क्या बचेगा, sine eight x minus two sine six x minus two sine four x plus six sine <clears throat> two x. अब इधर क्या है, इधर है टू की power eight into I into cos power three x into sine की पावर फाइव एक्स। कुछ कैंसिल होगा, एक तो आपका आई कैंसिल हो गया, वही लफड़ा कर रहा था, और ये टू पावर एट को इधर ट्रांसफर कर देंगे। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, काम खत्म। तो ये तरीका है आपको डिमार्स थ्योरम का यूज़ करने का, ठीक है। देखिए अब इसको हमको करना क्या है, nth derivative किसका निकालना है, कॉस की power three x into sine की पावर फाइव एक्स का निकालना है, बराबर। ये इधर के लेके आओ तो one upon two power seven हो जाएगा। अब देखो डायरेक्ट कर रहे हैं, इसका जब nth derivative करोगे तो एक बार तो लिखोगे डी एन ऑफ सब में, इसका क्या हो जाएगा, एट की power n sine eight x plus n pi by two, ठीक। यहाँ पे आओ, माइनस का टू तो ही है, इसका क्या हो जाएगा, सिक्स की power n sine six x plus n pi by two, यहाँ आएगा माइनस का टू इंटू फोर की power n sine four x plus n pi by two, इसका क्या हो जाएगा, टू की power n sine two x plus n pi by two. ये दिस इज योर आंसर। अब ये कुछ कैलकुलेट हो नहीं सकता, यही आपका आंसर हो जाएगा। तरीका समझ में आया? मतलब इस प्रकार से बड़ी बड़ी पावर्स को हम डिमार्स थ्योरम के, अब भाई अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करना चाहें ना, अगर एक बार डिफ्रेंशिएट करो देखिए हालत खराब हो जाएगी। इसका क्या होगा, फाइव, पहले तो मल्टीप्लाई रूल लगाओ, फिर इसका आएगा five sine power four x into cos power x into cos cube x, लंबा पड़ेगा ना, ये तरीका होता है, नोट करिए। देखिए क्वेश्चन है आपका, nth derivative निकालना है e to power two x sine cube x का। हमने e to power a x sine b x plus c का पढ़ा है, एक बार डिफ्रेंशिएट किया था, r cos theta a b को कुछ मान के लगाया था, याद है। तो अब प्रॉब्लम फिर वही लफड़ा होता है कि अगर मल्टीपल ऑफ एंगल होता तो काम चल जाएगा, पावर गड़बड़ कर रहा है ना। तो साइन का कोई ऐसा फॉर्मूला है जिसमें साइन क्यूब एक्स आता है, साइन का कोई ऐसा फॉर्मूला जिसमें साइन क्यूब एक्स आता हो। हमारे पास एक फॉर्मूला है साइन थ्री एक्स का, हमने साइन थ्री एक्स का फॉर्मूला पढ़ा है। देखिए इस लेवल में फार्मूले सब याद होने चाहिए। Minus four sine cube x, cos का होता है four cos cube x minus three cos x, उसमें कॉस थ्री एक्स होता है। तो अगर इसको इधर ले आओ तो four sine cube x is equal to क्या आएगा, three sine x minus sine three x. तो साइन क्यूब एक्स की वैल्यू क्या होगी, One upon four three sine x minus sine three x, ये तो होगी ना। यानी यहाँ पर जो nth derivative आपको निकालना है किसका, e to power two x into, जहाँ पर ये है इसको क्या लिखेंगे आप, इसको लिखेंगे upon four three sine x minus sine three x. अब देखिए जो पावर का लफड़ा था खत्म हो गया ना, अब मल्टीपल में आ गया एंगल में, ब्रैकेट खोलोगे तो आएगा डी एन ऑफ, ये आएगा आपका three upon four e to power two x into sine x minus one upon four e to power two x into sine three x. E to power ये जो थ्री अपान फोर है और वन अपान फोर, इससे मतलब आपको नहीं है, ठीक है। नोट करिए इसको, क्वेश्चन वन डालिए। अब फार्मूला देखिए, वी नो दैट, अब ये फार्मूला याद होना चाहिए, फार्मूला बताया गया है आपको। अगर D N of e to power x sine b x plus c करते थे तो इसका फार्मूला क्या बताया गया था, एक बार इसको डिफ्रेंशिएट किया था प्रोडक्ट रूल से, ठीक है। बाद में यहाँ पर मल्टीप्लाई में ए आया था और अगले में बी आया था, और ए और बी को हमने आर कॉस थीटा और आर साइन थीटा मान के साइन में कन्वर्ट किया था, ठीक है। इसके पहले वाले उसमें क्लास में बताया गया था। तो फॉर्मूला होता है are to power N, इसका फॉर्मूला होता है R to power n e to power a x sine b x plus c plus n theta, ये था आपका, जहाँ आर की वैल्यू क्या थी, under root a square plus b square, और थीटा था tan inverse b upon a, याद है। तो यही फॉर्मूला यहाँ अप्लाई कर देंगे, तो ये अप्लाई कर दो, ये रब करें, नोट कर लिया ना। सो देखिए अब इसका हम करें डायरेक्ट थ्री अपान फोर तो बाहर हो जाएगा इसका। अब अगर हम इसे कंपेयर करें तो ए यहाँ पर क्या है, टू है ना, तो फॉर्मूला क्या होता है, आर की power n e to power a x, e to power a x यानी e to power two x into sine, angle क्या है साइन का, एक्स है ना, तो एक्स प्लस एन थीटा यही होगा। और ये तो इसका हो गया, इस वाले का इंटीग्रल हो गया differentiation, minus one upon four, ये क्या होगा, R to power n e to power two x sine three x plus n theta. तो ये चाहो तो इसमें आप, अ, r to power n common ले लो, e to power two x common ले लो, ये एक्स है एन नहीं है यहाँ पर, और अपान फोर कॉमन ले लो तो आएगा three sine x plus n theta और minus sine three x plus n theta. तो ये आपका आंसर हो गया, और आर और इसकी वैल्यू आपको लिखनी पड़ेगी।
तो here where r is what, where r, where r हमने क्या बताया, under root a square plus b square. A बोले तो ए एक्स वाला ए, तो टू स्क्वायर फोर और प्लस, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अलग अलग होगा इसका, इसका ये आर कामा नहीं ले सकते ना, इसका आर अलग होगा, इसका आर अलग होगा ना, आर डिपेंड करता है ए और बी पे, ना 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 ना, यहाँ आर वन लिखो, यहाँ पर आर टू लिखो, यहाँ थीटा वन लिखो, यहाँ पर थीटा टू लिखो, कामा नहीं ले सकते आप ना। आर वन की पावर एन यहाँ हो जाएगा और आर टू की पावर एन यहाँ हो जाएगा, ठीक है। अब आर वन आर टू निकालेंगे, जब आर वन निकालेंगे तो ए यहाँ पर टू होगा, बी यहाँ पर वन होगा ना, तो फोर प्लस वन आएगा और थीटा वन क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स एक्स का कोफिशिएंट बी अपान ए होता है ना, तो वन अपान टू हो जाएगा। और यहाँ आर टू जब निकालेंगे तो आएगा अंडर रूट फोर प्लस नाइन और थीटा टू कितना होगा, tan inverse three upon two. अलग अलग होगा ना, सेम नहीं होगा भाई। इसे कंपेयर करोगे ना a x b x plus c, तो बी चेंज हो रहा है ना सबका, तो इसलिए आर और थीटा चेंज हो जाएगा। तो ये आपका nth derivative समझ में आ गया। तो सक्सेसिव के सब फॉर्मूले हो गए। इसके बाद क्लास में आपको लेबनीज थ्योरम बताया जाएगा। जब मल्टीप्लाई में कोई प्रोडक्ट, प्रोडक्ट में लिखे हों दो फंक्शन, तो अभी तक तो आप साइन में थे तो आपने चेंज कर लिए थे, मतलब एक आ गया साइन एक्स, एक आ गया एक्स पावर फाइव, तब नहीं चेंज कर सकते ना, तब मल्टीप्लाई रूल लगाना पड़ेगा, तो वहाँ लेबनीज थ्योरम बताई जाएगी, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में होगा।